जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम बाबा रामदास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Dadda Ki Khari Khari। तो साहब, कुश्ती जगत से समाचार ये है कि आज से दो दिन पहले ABP न्यूज़ पे ABP के दो under cover रिपोर्टर्स छह महिला पहलवानों और दो Coaches के पास गए और उन्होंने उनसे बातचीत की और उसको चोरी से रिकॉर्ड कर लिया, जिसे Sting ऑपरेशन कहा जाता है। ये सभी आठ लोग, छह पहलवान, महिला पहलवान और दो Coaches, वेरी सीनियर Coaches, ये आठों लोग धरने में गए थे, मंच पे बैठे थे। तो उन सभी आठों पहलवानों और Coaches से ABP news के रिपोर्टर्स ने बात की और उस निजी बातचीत को चोरी से रिकॉर्ड किया, जिसे आजकल पत्रकारिता की भाषा में Sting ऑपरेशन कहा जाता है। तो सब मैं डे वन से, जिस दिन से ये विवाद शुरू हुआ और हमारे पहलवान धरने पे बैठे जंतर मंतर पे, उस दिन से लगातार इस घटनाक्रम को जो है मैं इस पे बोल रहा हूं, इसको फॉलो कर रहा हूं। प्रतिदिन सैकड़ों लोगों को फोन करके पूरी सूचनाएं जुटाता हूं और इस पे टिप्पणियां करता हूं, इस पे अपनी बात रखता हूं। तो मैं डे वन से एक बात ये कहता आ रहा हूं कि पहलवानों ने ये निजी स्वार्थ में दो तीन सीनियर पहलवानों ने, तीन मुख्यतया, अपने निजी स्वार्थों के लिए जूनियर पहलवानों का दुरुपयोग करके wrestling फेडरेशन ऑफ इंडिया के खिलाफ अनर्गल आरोप लगाए, जिसका कोई आधार नहीं था, कोई सबूत नहीं था। यह बात मैं डे वन से कहता आ रहा हूं। मेरी सारी वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल पे आप देख सकते हैं। तो सब मेरी कही गई एक एक बात को पहलवानों ने कल उन कैमरा के सामने, उन रिपोर्टर्स के सामने कह दिया है और स्वीकार किया है। सभी छह की छह पहलवान ये कहती हैं कि उनके साथ कभी कोई घटना नहीं हुई, कभी किसी ने उनको ऐसा करने के लिए नहीं कहा, कभी उनसे कोई इस प्रकार का फेवर नहीं मांगा गया कभी। और सिर्फ उनके ही साथ नहीं, उन्होंने कभी भी किसी सीनियर या जूनियर खिलाड़ी के साथ ऐसी किसी घटना की कोई जानकारी उनको नहीं मिली, कभी कोई बातचीत नहीं हुई, कोई खुसुर फुसुर, कोई आपसी चर्चा तक नहीं हुई।
ये छह लड़कियां जो हैं विनेश और साक्षी और बजरंग के साथ मंच पे बैठी थी। अगर आपको याद हो तो साक्षी ने एक बात कही थी विनेश ने कि जिन लड़कियों के साथ ऐसा हुआ उसमें पहले दो लड़कियां थीं जिन्होंने जो जिन्होंने हमें ये बताया, फिर अब उनकी संख्या पांच छह हो गई और उनमें से कुछ मंच पे बैठी हैं। तो मंच पे बैठी हुई छह पहलवानों का सब Sting हो गया और उन्होंने सबने कहा कि नहीं, हमारे साथ कभी कोई घटना नहीं हुई। वो Sting आप ABP news पे देख सकते हैं, it is commonly available. इसके अलावा पहलवानों ने यह भी स्वीकार किया कि नहीं, ब्रज भूषण शरण सिंह जो कुश्ती के वर्तमान प्रेसिडेंट हैं, उनके उनकी अध्यक्षता में जब से WFI चल रही है काफी सुधार हुए हैं और इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि हमने बेहतरीन रिजल्ट दिए हैं। हर ओलंपिक में मेडल्स आ रहे हैं, हर वर्ल्ड चैंपियनशिप में मेडल आ रहे हैं। मतलब कुश्ती की अब ऐसी कोई प्रतियोगिता नहीं है जिसमें भारतीय पहलवान मेडल न जीत रहे हो। हालांकि अभी जो जीत रहे हैं उससे और बेहतर, बहुत बहुत बेहतर किया जा सकता है, पर शुरुआत खराब नहीं है और भारतीय कुश्ती का भविष्य अच्छा है, सुविधाएं बहुत बढ़ गई हैं और हमें वर्तमान WFI की लीडरशिप में बेहतर काम करने का अवसर मिल रहा है। ये लड़कियों ने भी इसको स्वीकार किया। एक बहुत सीनियर कोच साहब हैं, द्रोणाचार्य अवार्डी हैं, रामफल सर, रामफल मान साहब, ये सुशील कुमार के कोच रहे हैं और उन्होंने अपनी पूरा जीवन जो है वो छत्रसाल स्टेडियम में बिताया है, कुश्ती का जीवन। उन्होंने तो स्पष्ट कहा कि साहब ऐसा कोई कारण नहीं था, ये सिर्फ सीनियर पहलवानों ने ट्रायल से बचने के लिए, वो ये चाहते थे कि हमारा ट्रायल ना हो और चूंकि हम बहुत बड़े खलीफा पहलवान हैं इसलिए हमारा डायरेक्ट सिलेक्शन इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स के लिए कर दिया जाए, हमें वर्ल्ड चैंपियनशिप भेजना है और कहीं भी एशियन चैंपियनशिप या ऐसे टूर्नामेंट भेजना है, हमको डायरेक्ट भेजो, हम वर्ल्ड के ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लेंगे। हमको देश में ट्रायल ना देनी पड़े, हमको नए खिलाड़ियों से न लड़ना पड़े, हमको नेशनल चैंपियनशिप, हमको ओपन रैंकिंग टूर्नामेंट्स देश के न लड़ने पड़े। तब ये इनका दुराग्रह है और WFI कहती कि नहीं, आप नेशनल चैंपियनशिप लड़के आइए कैंप में। तब यही झगड़ा था, यही एक रिफॉर्म WFI का इनको पसंद नहीं आ रहा था और ये खींचतान पिछले एक डेढ़ साल से इन बड़े सीनियर खिलाड़ियों के साथ लगी हुई थी।
WFI ने तो स्पष्ट किया है कि जब से ये ओलंपिक लड़के आए हैं इन्होंने एक भी देशी टूर्नामेंट नहीं लड़ा है। WFI की अपनी मजबूरियां हैं। वो ये कहती है कि साहब चार मेडलिस्ट सीनियर नेशनल चैंपियनशिप के और चार मेडलिस्ट ओपन रैंकिंग टूर्नामेंट के, आठ मेडलिस्ट हमारे पास हर साल होते हैं। आठ में से तीन चार जो हैं वो एक दो रिपीट हो जाते होंगे, पर इस इन आठ में से छह नए बच्चे हो जाते हैं जो कि नए बच्चे हैं, और इन छह में से कम से कम दो या तीन ऐसे होते हैं जो इन बूढ़े खलीफाओं से बराबरी की टक्कर देने वाले हैं। बल्कि पिछले कुछ ट्रायल्स में तो ऐसा भी देखा गया है कि वो इनको हराने की क्षमता रखते हैं और तकरीबन हरा भी लिया था पिछले एक डेढ़ साल में कई बार। तो ये चाहते हैं साहब हमारा कोई ट्रायल व्रायल ना हो, हमको अपनी हमारी सीनियरिटी का लाभ देते हुए डायरेक्ट टूर्नामेंट्स में भेजा जाए। यही एकमात्र झगड़ा है। और कुछ डिसिप्लिन संबंधी समस्याएं और स्टार खिलाड़ियों में डिसिप्लिन संबंधी समस्याएं आ जाती हैं। ये स्टार खिलाड़ी जो होते हैं ना, अपने आप को संस्था और कई बार तो खेल से भी ऊपर समझने लगते हैं। सुशील के जीवन में जो समस्याएं आई वो इसी एटीट्यूड की वजह से आई कि जब तक तो वो अपने आप को कुश्ती और अपने Coaches का शिष्य समझता था, जब उसके माइंडसेट ये था कि नहीं मैं मैं कुछ नहीं हूं, मैं तो सिंपली एक शिष्य हूं, तब तक वो बहुत अच्छा था। जिस दिन वो गुरु बन गया, जिस दिन वो अपने आप को इस पूरे सिस्टम से बड़ा समझने लग गया, जिस दिन वो अपने आप को कुश्ती से भी बड़ा समझने लग गया, आज हालत देख लीजिए आप। तब यही ये एटीट्यूड की प्रॉब्लम है, ये संस्कारों की प्रॉब्लम है जो बड़े पहलवानों में, बड़े खिलाड़ियों में, बड़े स्टार्स में, हर फील्ड के किसी भी स्टार में ये समस्या आ जाती है। इसलिए उनको गुरु और बड़े बूढ़े संस्कारी लोग जो उस्ताद खलीफा गुरुजन हैं, गुणीजन हैं, वो उनको ग्राउंडेड रखते हैं। ग्राउंडेड मतलब बेटा ज्यादा मत उड़ो, जमीन से जुड़े रहो। तो साहब ये एक समस्या है। तो कुश्ती में भी ये समस्या आई है और जिसकी परिणति इस ये धरनेबाजी और आंदोलन से हुई। बहुत से लोग मेरी इन पिछले पंद्रह बीस वीडियोस जो मैंने बनाई हैं, इसमें बहुत से लोगों ने ना कुछ शंकाएं व्यक्त की हैं कि मेडल तो पहलवान जीतते हैं, फेडरेशन का क्या रोल है, फेडरेशन की काय की वाह वाह है। देखो भैया, दुनिया में कोई भी संस्था, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी अभियान, कोई भी युद्ध जो है एक टीम द्वारा लड़ा जाता है। सैनिक, सिर्फ सैनिक ही बॉर्डर पे लड़ता है, खून सैनिक का बहता है।
जनरल कभी भी फ्रंट पे आके नहीं लड़ता है, पर युद्ध की सारी रणनीति जो है ना वो जनरल बनाता है। जो वॉर रूम होता है ना वो बॉर्डर पे नहीं होता। बॉर्डर पे जहां एक्चुअल लड़ाई चल रही होती है वॉर रूम वहां नहीं होता। और लड़ाई बॉर्डर पे नहीं लड़ी जाती, लड़ाई वॉर रूम में लड़ी जाती है। और वॉर रूम हमेशा मोर्चे से 10, 20, 30 किलोमीटर पीछे होता है। वहां बैठ के एक जनरल पूरे युद्ध का संचालन कर रहा होता है और एक एक टुकड़ी को निर्देश दे रहा होता है कि ऐसे करो, ऐसे करो, तुम आगे जाओ, तुम पीछे जाओ, तुम वापस आ जाओ, तुम्हारी जगह नया आदमी भेजा जा रहा है, तुम्हारी जगह नई टुकड़ी भेजी जा रही है, तुमको रेस्ट दिया जा रहा है, तुम्हारे इतने सैनिक घायल हो गए इसलिए अब तुम पीछे हट जाओ, तुम अब दाएं से हमला करो, तुम बाएं से हमला करो। तो मौके पे बेशक युद्ध सिपाही लड़ रहा होता है, परंतु युद्ध, असली युद्ध जो है वॉर रूम में बैठ के लड़ा जाता है। अगर वॉर रूम ना हो, वॉर रूम में बैठा हुआ जो जनरल है ना वो न लड़े युद्ध, तो सिपाही युद्ध नहीं लड़ सकता। सिपाही तो एक दिन में टैं बोल जाएगा मोर्चे पे। और जब सिपाही युद्ध लड़ रहा होता है ना तो उसको एमिनेशन, रसद, रीइंफोर्समेंट्स, पूरा सपोर्ट, टेक्निकल सपोर्ट देने वाला वो वॉर रूम का जनरल होता है। और जब इतिहास लिखा जाता है तो सिपाही को परमवीर चक्र मिलता है, बिल्कुल बाकायदा मिलता है, पूरा देश ताली बजाता है, दुनिया ताली बजाती है, इतिहास में याद रखा जाता है। परंतु युद्ध जनरल्स जीतते हैं। 1971 का Bangladesh Indo Bangla war general Sam Manekshaw ने जीता था। ठीक है, सिपाही लड़े थे। तो ये एक तथ्य है जिसको हम खिलाड़ियों को, पहलवानों को, Coaches को स्वीकार करना चाहिए कि ओलंपिक का मेडल टीम वर्क से आता है और उस टीम में एक एक पुर्जा, एक एक पार्ट इंपॉर्टेंट होता है। जब वो सभी लोग सिंक्रोनाइज्ड वे में काम करते हैं तब कोई युद्ध जीता जाता है। और ओलंपिक का मेडल भी एक युद्ध है, ओलंपिक भी एक युद्ध है। इसलिए हम सभी खिलाड़ियों और Coaches को और पूरे एस्टैब्लिशमेंट को ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि ठीक है, मोर्चे पे आप लड़ते हैं, मैट पे आपका खून और पसीना बहता है, परंतु ये पूरी टीम महत्वपूर्ण है और इस टीम में का एक सबसे महत्वपूर्ण भाग है wrestling फेडरेशन ऑफ इंडिया। हमारा जो वॉर रूम होता है ना, वो होता है WFI. और WFI पूरी प्लानिंग करती है कि आप ओलंपिक में कैसे लड़ेंगे और ओलंपिक में मेडल कैसे आएंगे। और इसलिए हमारा जनरल, कुश्ती का जनरल WFI का प्रेसिडेंट होता है। इससे पहले के जो जनरल थे वो निकम्मे नकारा थे, तो रिजल्ट आपने देख लिए। हमारे पहलवान किसी भी टूर्नामेंट के फर्स्ट राउंड में बाहर हो जाते थे। हमको ग्राउंड wrestling आती ही नहीं थी, हमको ना बारंदाज मारने आते थे ना बारंदाज रोकने आते थे, क्योंकि सारी पहलवानी हमारी मिट्टी की होती थी। हमारा पहलवान चार जीरो छह जीरो से जीत रहा होता था, एक बार नीचे जाता था, ग्राउंड wrestling के नाम पे हम जीरो थे और उसके बाद दस जीरो की लीड करा के जाता था। सिर्फ एक बार में वो इतने बारंदाज मारते थे, हमारे पहलवानों को बारंदाज रोकना ही नहीं आता था। तो साहब ये थी हमारी wrestling आज से बीस तीस साल पहले। आज हम जब रशिया के पूल में इंडिया आ जाता है तो रशियंस भी डिस्कस करते हैं कि अरे तुम्हारे पूल में एक इंडियन भी है। आज इंडिया की wrestling इतनी इंप्रूव कर गई है और उसका श्रेय हमको इस फेडरेशन को देना पड़ेगा, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के, भारत सरकार के प्रयासों को देना पड़ेगा। और हमारे पहलवान WFI के बिना सरवाइव नहीं कर सकते, आपको इस तथ्य को स्वीकारना पड़ेगा। मैं ये आज ये बातें इसलिए बोल रहा हूं कि एक आम परसेप्शन है, एक आम खेल प्रेमी, एक आम खिलाड़ी समझता है कि WFI खाम की संस्था है या फेडरेशन एक खाम की खामखा की संस्था है जो कि हमारे क्रियाकलापों में इंटरफेयर करती है। नहीं जी नहीं, इनफैक्ट कुश्ती के इस रथ को जो बैल खींच रहा है वो WFI है। WFI आपको प्लानिंग बना के देती है, WFI आपको सारी सुविधाएं देती है, WFI आपकी कोचिंग कंडक्ट करती है, WFI आपका कोचिंग कैंप चलाती है, WFI आपको ट्रेनिंग देती है, वो आपको डाइट प्रोवाइड कराती है, वो आपकी प्लानिंग करती है, आप कहां जाएंगे, किससे लड़ेंगे, कहां ट्रेनिंग लड़ें, लेंगे। ये सारी चीजों में WFI का एक बहुत महत्वपूर्ण रोल है। इसलिए WFI को और प्रेसिडेंट को अपना दुश्मन समझना बंद कीजिए। मैं एक आम पहलवान, आम कोच और एक आम पेरेंट से मुखातिब होकर आज ये वीडियो बना रहा हूं। ये जो इतना अगली ये स्पैट हुआ ना और इतनी ज्यादा गंदगी फैली और पूरे देश में, पूरी दुनिया में भारतीय कुश्ती की, WFI की, इंडियन रेसलर्स की, इंडियन Coaches की जो ये बदनामी हुई है, इससे आखिर हम कुछ तो सीखेंगे ना। हालांकि अभी Oversight committee की रिपोर्ट नहीं आई है, पर मुझे मालूम है वो रिपोर्ट क्या आएगी और इस हफ्ते शायद वो रिपोर्ट आ जाएगी, क्योंकि Oversight committee ज़्यादातर 99% लोगों से बातचीत करके उनके बयान लेके अपना कंक्लूजन निकालने वाली है। खाली एक दो लोगों के, महत्वपूर्ण लोगों के बयान लिए जाने, उनसे बातचीत की जानी बाकी है।
और एक हफ्ते दस दिन में वो रिपोर्ट आ जाएगी और सब कुछ वापस पुराने तरीके से स्मूथ चलने लगा। तो आखिर पर हमको इस एपिसोड से कुछ सीखना पड़ेगा और वो ये सीखने की जरूरत है कि भैया WFI को अपना दुश्मन मत समझो पहलवान जी लोग। ये WFI में जो प्रेसिडेंट और जो टीम है ना, ये वो बैल हैं जो इस बैलगाड़ी को, आपकी बैलगाड़ी को जो खींच रहे हैं। आपकी ट्रेनिंग, आपकी पूरी सुख सुविधा, आपकी डाइट, आपकी सारी फैसिलिटीज़ का ध्यान रखने वाली, उनकी व्यवस्था करने वाली यही WFI है। इसलिए एक तो WFI को और WFI के प्रेसिडेंट को, WFI की टीम को और अपने Coaches को अपना दुश्मन समझना बंद कीजिए। वो आपकी भलाई के लिए ही बैठे हैं और इसका प्रूफ है कि पिछले कुछ सालों में जो रिजल्ट्स आए हैं वो इसी टीम की मेहनत, इसी टीम की दूरदर्शिता, इसी टीम के विजन के कारण आए हैं। और आन, आने वाले समय में हफ्ते दस दिन में ये Oversight committee की रिपोर्ट आ जाएगी और मुझे पूरा विश्वास है कि सब कुछ फिर से वापस स्मूथली चलने लगेगा। ये जो कड़वाहटें पैदा हुई हैं ये भी धीरे धीरे धुल जाएंगी, घुल जाएंगी। और देखिए साहब, मैं एक बात जानता हूँ, मैं आज पहलवानों से, उन, उन बच्चों से जो उस दिन धरने पे बैठे थे या पिछले एक महीने में जो लोग, जिन लोगों ने जो भी क्रियाकलाप किए, मैं उनसे एक ही बात कहना चाहता हूँ कि दुनिया में हर समस्या का एक ही हल है, अपनी गलती को स्वीकार करना, दिल से स्वीकार करना, आत्मचिंतन करना और सॉरी बोलना। अपने बड़े बुजुर्गों से यदि आपकी कोई छोटी मोटी खटपट हो भी जाती है, कोई नाराजगी हो भी जाती है, तो after all they are seniors, आपके पिता समान है ना। जितने भी बच्चे हैं ये आज जो पहलवानी कर रहे हैं, ये सब हमारे बच्चों की तरह है ना, और हमारी इनके प्रति कोई दुर्भावना नहीं है भाई। We are, we are your real well wishers, हम आपके असली शुभचिंतक हैं, क्योंकि आपको हम गलत रास्ते पे जाने से रोकते हैं, हम आपका सही मार्गदर्शन करते हैं। इसलिए मैं इन सभी खिलाड़ियों से, मेरी ये हम्बल रिक्वेस्ट है, मेरी एक सलाह है, एक पिता की तरह, एक बड़े भाई की तरह, एक यही एक सलाह है कि पुरानी बातों को भूलिए, एक नई शुरुआत कीजिए, अपने बुजुर्गों को सॉरी बोलिए और दिल से बोलिए। और देखिए, मुझे ये पक्का विश्वास है कि किसी के मन में भी कि आपके या किसी के प्रति कोई दुर्भावना नहीं है।
जो हुआ तो हुआ, उसे भूल जाइए। Let us start afresh, एक नई शुरुआत करने की ज़रूरत है। और भारतीय कुश्ती का स्वर्ण काल तो अभी आना बाकी है, अभी तो हम उस रास्ते पे अभी हमने मात्र दो कदम बढ़ाए हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में wrestling, इंडियन wrestling बहुत अच्छा परफॉर्म करने जा रही है वर्ल्ड लेवल पे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज का ये वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ। मेरे को पूरा विश्वास है कि माहौल बहुत जल्दी अच्छा हो जाएगा। हम सब भाई भाइयों की तरह, बच्चों की तरह है, हमारा आपका जो रिलेशन है एस्टैब्लिशमेंट और खिलाड़ियों का, वो हमेशा की तरह अच्छा रहेगा। ये पुरानी बातें हम भूल जाएंगे और we will start afresh. आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you very much.